नमस्कार पसुपालग सातियों आज का एक छोटा सा वीडियो लेके आ रहे हैं संसनीवाल डैरी फारम से अपने डैरी फारम से लेके आ रहे हैं जितने भी साथी जुड़े हुए हैं वो सारे के सारे भाई जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लो फेस्बुक पेज को फोलो कर ल तीसरे ब्यात की आपको जोटी दिखा रहे हैं बिल्कुल ताजी भी आई हुई जितने भी साथी संसनीवाल डैरी फारम से जुड़ना चाते हैं वो हमारे डैरी फारम पर डारेक्ट आके पसुदन देख सकते हैं खरीद सकते हैं साफ सुत्रे दूद वाली बैसे आप चु तीन दिन की ब्याई हुई जोटी मैं आपको दिखाऊंगा खीश से खाली होती हुई है और ये देखिए बच्चा साथ में कटड़ा है बहुत ही खुबसूरत और बोले चला के दिखा एक पर दूद कितना सुबास 10-11 किलो दूद आज मोके पे त्यारा जिखीश से खाली होती हुई तीन दिन की ब्याई जोटी में ये देखिए बिल्कुल बड़िया चुटा सींग और बड़िया जो है चुवाई की और लंबाई हुचाई की देखिए बिल्कुल साफ सुत्री है ये देखिए बोला जो ह है वो बड़ी भी नहीं है जो सही साइज होता है मुर्रा का वो साइज है ये देखिए अडर की क्वालिटी तीन दिन की ब्याई में ये जोस है आप खुद आइडिया लगा सकते हैं जब 15-20 दिन की ब्याई होई होगी बैंस तो उस दिन कैसा जोस होगा ये देखिए और प 45,000 रुपे की बेटनी है देखिए जी आज की डेट में 2,00,000 रुपे से लोग जो है वो डिमांड करनी शरू करते हैं बैसों की लेकिन हमारा जो काम है वो लगबग ऐसा है कि आप जो रेट है वो लगबग हमारे फिक्स रेट होते हैं कोई 1500 रुपे अगर कोई बाई कहे तो वही गुंजाइस होती है जादा कोई गुंजाइस नहीं होती इसलिए जो है वो मौस्टली आप वीडियो में रेट भी नहीं मांगते हैं और आज मांग लिया रेट तो आप खुद आइडिया लगा लो बिल्कुल जायज की मत किया है और दूद वाली जो पस्मी होती ह ज्यादा मुट्टी चर्बी वाली और दूद वाली जोटी है यह देखिए और जितने भी साथी लेना चाहते हैं नमबर मैं आपको उपलब्द करवा रहा हूँ बता भी देता हूँ ठाणवे 123 19 308 इस नमबर पर फोन करके जो आप 16 17 18 किलो दूद वाली जोटी जो है वो ख सुदन और जैज कीमत के साथ आपको मिलेंगे हां जी दोस्तों यह देखिए जब बैंस पश्माई है और पश्माने के बाद कितना बढ़िया जो है आप ठाण बगेरा और दार भी मैं आपको दिखा देता हूँ बहुत ही बढ़िया जो है खुबसूरत जो है वो बैंस है और यह देखिए मैं नजदीक जाके दिखा देता हूँ यह देखिए बहुत बढ़िया दार तिछलों की और मार बोड़ा वही इससे बढ़िया तो और क्या होगा यह देखिए जी बोड़ा भी हमारा थुड़ा कमजोर साही है लेकिन बहुत जबरदस्त जोटी जो है झाल